मुश्किल था, लेकिन नामुमकिन तो बिल्कुल भी नहीं। Hey everyone welcome to my channel तो आज लाइफ में पहली बार मैं Durga सजने जा रही हूँ, वो भी अकेला। मेरे पास कोई मेकअप आर्टिस्ट भी नहीं है और मैं मेकअप उतना ज़्यादा मुझे आती भी नहीं है क्योंकि मैं मेकअप नहीं करती हूँ उतना ज़्यादा। मतलब करती हूँ जितना मैं चल जाता है उतना ही। और आज मैं Durga लुक करने के लिए एक आई बनाने वाली हूँ मेरे फोरहेड पर। इतना ज़्यादा मुश्किल तो नहीं था। पर मैं ट्राई किया क्योंकि मैं फ़र्स्ट टाइम इस आई को करने जा रही हूँ और मैं कर रही हूँ क्योंकि मैं पहले कभी ड्राइंग नहीं सीखा, लेकिन मुझे इस ड्राइंग से प्यार है, इसलिए मैं बचपन में मेरी डैड के पास बैठ बैठ कर ड्राइंग करती थी। मुझे बहुत ज़्यादा पसंद थी, लेकिन कभी ड्राइंग नहीं सिखाया मुझे। और आज मेरी माथे पर फ़र्स्ट टाइम इस आई को मैं बना रही हूँ। आपको कैसा लग रहा है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। आपको इसको टेन में से कितना देना चाहेंगे प्लीज़ बताइए, क्योंकि मुझे तो दिल से बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, क्योंकि फ़र्स्ट टाइम मैंने ट्राई किया। आ, कुछ कुछ लोग होता है ना नॉर्मल सा आई बनाते हैं, लेकिन इस आई को मुझे तो मन से इतना ज़्यादा अच्छा लगा, मैं क्या ही बोलूँ। मैं अगर देना चाहूँगी तो टेन में से टेन ही दूँगी। इससे ड्राइंग करने से ज़्यादा मुश्किल काम क्या था पता है आपको? वो था साड़ी पहनना। मतलब साड़ी पहनने के बाद इतना ज़्यादा हैवी साड़ी, मैं क्या ही बोलूँ। मैं तीन घंटे से सजा, सजने के बाद जब जस्ट फिफ्टीन मिनट या ट्वेंटी मिनट की वीडियो करा और उसके बाद मैंने साड़ी को उतार दिया, इस मेकअप को भी उतार दिया। मतलब सोचो लोग क्या क्या करते हैं। मेरी तरह सब ऐसी ही होती है। तीन घंटे के मेकअप करने के बाद जस्ट टेन मिनट्स के जो वीडियो बनाते हैं बस हो जाता है। तो मैं भी कुछ ऐसा किया तो आज फील किया कि क्रिएटर ने कितना ज़्यादा मुश्किल होता है जब वो तीन चार घंटे से मेकअप करती है जस्ट फिफ्टीन सेकेंड की एक रील्स के लिए। तो मुझे भी उतना ज़्यादा आज फील आया। तो आई मेरे पास तो लेंस नहीं था, लेकिन मैंने मुझे लगा चलो लेंस के बिना ही काम चला लेते हैं। अब बोलना लेंस के बिना उतना अच्छा नहीं लगता है, लेकिन कोई बात नहीं, काम चला लेती हूँ क्योंकि Durga पूजा वन डे था। मतलब मैं चतुर्थी के दिन इस वीडियो को शूट कर रही थी। अगर लेंस मैं ऑर्डर देती तो नहीं आती और Durga पूजा में मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी हो जाती, इसलिए मैंने लेंस नहीं ऑर्डर किया। तो और मेरे पास ये ज्वेलरी, ये मेरा ही है, कोई रेंट की ज्वेलरी नहीं है, मेरे पास था। और ये साड़ी इतना ज़्यादा हैवी था, इसको पहनने के बाद इतना <laughs> ज़्यादा गर्मी लग रही थी, मैं क्या बताऊँ। और मैं छत पे आके पोज दे रही थी क्योंकि मैं इस तरह सज धज के, मेरी तो हिम्मत नहीं है कि मैं रास्ते से जाऊँ, कहाँ पर जाऊँ शूट करने के लिए। तो और मेरे हेयर बहुत ज़्यादा शॉर्ट था तो मैं पीछे से ब्रेड करके बैठी थी कि कब कर्ल हो जाए। फिर कर्ल होने के बाद ये चलो शूट किया मैं। अच्छा लगा या बुरा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि आपके सब्सक्राइब करने से मैं मोटिवेट होता हूँ। Thank you so much video को देखने के लिए।